नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं सुरीली आवाज़ के जादूगर, melody king, Indian playback singer Mohammad Aziz साहब और बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक रवि टंडन जी का। और दोस्तों, रवि टंडन जी रवीना टंडन जी के पिता हैं और इनका आज जन्मदिन है। 17 फरवरी 1935 को इनका जन्म हुआ था। तो आज हम लोग रवीना टंडन जी के पिताजी के जन्मदिन स्पेशल में मोहम्मद अजीज़ साहब और रवि टंडन जी के फिल्मों के गीतों के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि मोहम्मद अजीज़ साहब ने रवि टंडन जी के कई ऐसे निर्माता निर्देशक फिल्म हैं जिनमें अपनी आवाज़ दी है। तो आज रवि टंडन जी के जन्मदिन स्पेशल में मोहम्मद अजीज़ साहब और रवि टंडन जी के शानदार जोड़ी की शानदार गीतों के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे देखा जाए तो मोहम्मद अजीज़ साहब ने रवि टंडन जी के निर्माता निर्देशक फिल्म में पहली बार अपनी आवाज़ दी 1986 में और फिल्म का नाम है ek main aur ek tu। और इस फिल्म में मोहम्मद अजीज़ साहब ने बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक रवि टंडन जी के इस फिल्म में दो गीत गाए थे। पहला है मैं दीवाना ना जाना कब कैसे मेरे दिल में तू मेहमान बन गई, और ये गीत रवि टंडन के बेटे राज टंडन पे फिल्माया गया, जो कि रवीना टंडन के भाई हैं। और मेरे ख्याल से आप लोगों ने गीत सुने ही होंगे, मैं दीवाना ना जाना कब कैसे मेरे दिल में तू मेहमान बन गई। ये गीत 80 के दशक में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई और बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज़ साहब और आशा भोसले जी ने अपनी आवाज़ दी।
मैं दीवाना ना जाना कब कैसे मेरे दिल में तू।
और इस फिल्म का दूसरा गीत है रे मैं लोगों से बोल दूंगी बंद कागज़ को खोल दूंगी। ये गीत भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ और ये गीत भी राज टंडन पे फिल्माया गया। और इस फिल्म का संगीत आर डी बर्मन साहब ने दिया था और दोनों गीतों का लिरिक्स आनंद बख्शी साहब ने दिए थे। और दोस्तों, इस फिल्म में तो मोहम्मद अजीज़ साहब ने दो ही गीत गाए थे, आप लोग जानते ही हैं। लेकिन इस फिल्म के साथ ही सन 1987 में आई फिल्म nazrana, ये फिल्म राजेश खन्ना साहब और श्रीदेवी की पिक्चराइज फिल्म है। और इस फिल्म में भी मोहम्मद अजीज़ साहब ने रवि टंडन जी के निर्देशित फिल्म में अपनी आवाज़ दी और इस फिल्म में मोहम्मद अजीज़ साहब ने दो गीत गाए थे। आइए कौन-कौन से गीत है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। पहला है कह दे ज़माने से कह दे वे कह दे, मैंने कर ली रे कर ली मोहब्बत कर ली। इस तरह का गीत है दोस्तों, जिसे बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज़ साहब और अनुराधा पौडवाल जी ने अपनी आवाज़ दी। और ये गीत मोहम्मद अजीज़ साहब ने राजेश खन्ना साहब के लिए अपनी आवाज़ दिया था और अनुराधा पौडवाल जी ने स्मिता पाटिल जी के लिए अपनी आवाज़ दी।
कर ली मोहब्बत कर ली,
और इस गीत के साथ ही दोस्तों एक और गीत मोहम्मद अजीज साहब ने इस फिल्म में गाया। गीत के बोल हैं झन झन झना नाना। इस तरह का गीत है जिसे बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज साहब और लता मंगेशकर जी ने अपनी आवाज़ दी। और nazrana फिल्म का संगीत लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने दिया था और लिरिक्स आनंद बख्शी साहब ने दिया था। और दोस्तों इस फिल्म का डायरेक्टर हैं सुप्रसिद्ध निर्देशक रवि टंडन जी। और मोहम्मद अजीज साहब ने रवि टंडन जी की ये दो ही निर्देशित फिल्म है, ek main aur ek tu और nazrana। इन दोनों फिल्मों में मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दिए थे। लेकिन बहुत ही कम लोग जानते हैं कि मोहम्मद अजीज साहब ने रवीना टंडन जी के पिता रवि टंडन जी के निर्देशित फिल्म में भी अपनी आवाज़ दी है। यूँ तो रवीना टंडन के भाई राज टंडन को तो मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दी है और उसमें का गीत बेहद ही ज़्यादा पॉपुलर भी हुए हैं। लेकिन बहुत ही कम लोग जानते हैं कि रवीना टंडन जी के पिता रवि टंडन जी के निर्देशित फिल्म में भी मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दी है। तो दोस्तों आप लोगों को यह जानकारी जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज है बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक व अभिनेता रवि टंडन जी का जन्मदिन। तो हम लोगों की तरफ से रवि टंडन जी को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। और आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।